हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel market learner lover में। और दोस्तों आज देखिए फिर से एक बहुत ही शानदार शेयर हम आपके लिए ढूंढ के लाए हैं। बहुत ही शानदार ये कंपनी होने वाली है और देख लेते हैं क्या है कंपनी, कौन सी है, क्या कामकाज करती है। और लेकिन देखिए उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को दबाकर उस पर ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए देखिए शुरू कर लेते हैं। अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ देखें तो सतहत्तर परसेंट से बढ़ी है। प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी की देखें तो 413 परसेंट से और CAGR देखें तो 210 परसेंट से ये बढ़ा है। ये इस साल की बात है, लेकिन अगर पिछले तीन साल की भी बात हम करें तो भी बहुत अच्छा हमें ग्रोथ हर चीज़ में देखने को मिली है। ये देख सकते हैं आप, तीन साल में तेरह परसेंट की तो प्रॉफिट ग्रोथ है, सॉरी सेल्स ग्रोथ है। प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो अड़तालीस परसेंट से और अगर CAGR देखें तो चौंसठ परसेंट से। यहीं अगर पाँच साल में देखें तो प्रॉफिट ग्रोथ 103 परसेंट से बढ़ते हुए हमें दिखाई दी है। ये देखिएगा, तो बहुत शानदार कंपनी अभी जो है प्रॉफिट कर रही है, अच्छी सेल कर रही है। कौन सी कंपनी है जान लेते हैं इसको। देखिए सबसे पहले जो कंपनी में मेन चीज़ होती है वो होती है शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो इस कंपनी का अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देखें तो promoters के पास पिचासी पॉइंट थ्री की होल्डिंग बनी हुई है हमेशा से। और इसमें देखिए प्लेज कोई भी नहीं है। सबसे बड़ी बात है ना ही कोई ऐसी होल्डिंग है जो कि लॉक हो, तो एक अच्छी बात है ये कंपनी के लिए। कंपनी का अगर मार्केट कैप देखें तो 1215 करोड़ का है। छोटी सी कंपनी है, पिछहत्तर रुपये का करंट प्राइस, हाई गया था छियानवे रुपये और छब्बीस पैसे इसका लो था। पाँच का पी है, सस्ते पी पर मिल रहा है, बुक वैल्यू माइनस में है और आर ओ सी है अट्ठाईस परसेंट का, फेस वैल्यू दस की है, तो स्प्लिट भी हमें ये देखने को मिल सकता है इन फ्यूचर। कंपनी हमें फर्टिलाइज़र में कामकाज करते हुए दिखाई देती है। अगर देखें तो यहाँ आप देखेंगे कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो जो है Vijay fertiliser, Vijay organic product, Vijay neem, तो जो नीम का जो खाद बनता है वो, ये सारी चीज़ें कंपनी बनाती है, खाद वगैरह, यूरिया वगैरह। कंपनी का नाम भी आप देख लीजिए, मद्रास फर्टिलाइज़र लिमिटेड। और क्या करती है, urea and complex fertiliser. It also involve in manufacturing bio fertiliser. तो बायो फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइज़र भी ये बनाती है। ट्रेडिंग इको फ्रेंडली एग्रोकेमिकल, तो इको फ्रेंडली जो एग्रोकेमिकल आते हैं उसमें भी काम करती है कंपनी। और सिटी कंपोस्ट में भी कंपनी हमें कामकाज करते हुए दिखाई देती है। और इसका जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट का नाम है विजय। विजय नाम से ये प्रोडक्ट लॉन्च किया हुआ है इसने। जो भी है इसके देखिए फर्टिलाइज़र जो है उसका नाम है विजय फर्टिलाइज़र, और जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है उनका नाम है विजय ऑर्गेनिक। तो कुल मिला के ब्रांड का जो नाम है इसने विजय से लॉन्च किया हुआ है।
अभी देखिए चार्ट अगर देखें कंपनी का तो ऊपर की ओर हमें नज़र आता है, लेकिन अब जो है थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, तो इसको हम अगर बाय करेंगे तो 60 के आसपास इसको अच्छी बाइंग इसमें बनती है। अभी थोड़ा सा महंगा है तो अभी तो इसमें बाइंग ना करें। और ये देखिएगा, अगर कॉन्ज और प्रोज की बात करें हम तो प्रोज हैं कंपनी के कि एक अच्छा गुड क्वार्टर कंपनी दे सकती है। साथ ही साथ 103% का CAGR पिछले पाँच सालों में कंपनी ने बनाया हुआ है। अगर बात करें हम इसके कॉन्ज की तो सेल्स ग्रोथ पिछले जो पाँच सालों में है सिर्फ 10% से बढ़ी है और कुछ इस पर लाइबिलिटी भी है छः सौ चौवन करोड़ की, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है कंपनी में। बात करें सेल्स की तो कंपनी की सेल्स हमें हमेशा बढ़ते हुए दिखाई देंगी। कभी जो 400 करोड़ हुआ करती थी वो 900 करोड़ हो गई हैं। और अगर हम बात करें प्रॉफिट की तो प्रॉफिट भी बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। सैंतालीस करोड़ के लॉस थे कभी, अब जाकर 24 करोड़ के प्रॉफिट हैं। लेकिन अभी पिछले दो क्वार्टर से जो प्रॉफिट हमारे कम हो रहे हैं, देखिएगा पचानवे भी हुए थे, लेकिन कोई बात नहीं, एक दो क्वार्टर और हम देखेंगे इसे। अगर हमने इसमें पोजीशन लेनी है तो अच्छे प्रॉफिट अगर कंपनी करती है तभी इसमें पोजीशन बनाई जा सकती है। पिछले दो क्वार्टर से हमारा जो प्रॉफिट है वो कम होता हुआ दिखाई दिया है, तो ये भी एक चिंता का विषय है कंपनी के लिए। और देखिए बाकी सारी चीज़ें तो फिर भी ठीक हैं, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत दिखाई देती है कंपनी में ये कि जो रिजर्व है कंपनी के वो माइनस में है। लेकिन इसमें भी थोड़ी सी राहत हमें देखने को मिलेगी कि रिजर्व जो है अब अच्छे हो रहे हैं, माइनस नौ सौ करोड़ के लगभग हुआ करते थे, अब रह गए हैं माइनस में 550 करोड़ के। तो अच्छा है कि अब इम्प्रूव इसमें कर रही है कंपनी, और कर्जा जो है, कर्जा भी कंपनी ने कम किया है पिछले क्वार्टर से, तो थोड़ा बहुत अच्छा है। लेकिन फिर भी रिस्की शेयर है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की सलाह इसमें मैं तो नहीं दूंगा, लेकिन फिर भी आप अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत पैसा अपने एनालिसिस करके फिर इन्वेस्ट इसमें कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।